pension धारकों के लिए एक बार फिर से बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आप भी pension धारक हैं, चाहे आपकी बुजुर्ग pension हो, divyang pension हो या फिर vidhva pension हो, तीनों पेंशनों के बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार सभी pension लाभार्थियों की pension को ट्रांसफ़र कर रही है। तो दोस्तों, यहाँ पर किन व्यक्तियों को कितनी pension दी जा रही है वह आप कैसे देख सकते हैं, आपके अकाउंट में pension आई है या फिर नहीं वह आप कैसे जान सकते हैं, उसके बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, हम आपको यहाँ पर दो तरीकों से बताएंगे जिससे कि आप आसानी से अपनी pension को चेकआउट कर पाएंगे। आपसे हमारा निवेदन है कि दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं किस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी pension को चेक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में pension आई है या फिर नहीं। दो तरीकों से हम आपको यहाँ पर pension चेक करने के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपको आ जाना है गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। दोस्तों, नंबर तरीका एक, हम पहले तरीके से आपको बताते हैं, फिर दूसरे तरीके से बताएंगे कि आप कैसे अपनी pension को चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली लिख देना है pension, ठीक है। आपको pension यहाँ पर टाइप कर देना है और आपको यह सर्च कर देना है, ठीक है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों आप जिस भी राज्य के हैं, सपोज that आप उत्तर प्रदेश के अगर pension लाभार्थी हैं तो आपको यहाँ पर उत्तर प्रदेश की फर्स्ट नंबर पर ही pension जो लिंक है, जो वेबसाइट है, वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आप अदर राज्य से हैं तो दोस्तों आप अदर राज्य के लिए भी अपनी ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर pension को चेकआउट कर सकते हैं। जो भी आपका राज्य है दोस्तों, उसी राज्य की आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट देखने को प्राप्त हो जाती है। तो चलिए हम आपको एग्जाम्पल तौर पर बताते हैं उत्तर प्रदेश की pension. तो दोस्तों आपको क्लिक कर देना है अपने राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट पर। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कर लेना है अगर आप मोबाइल से चेक कर रहे हैं। यहाँ पर आपको कॉर्नर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और दोस्तों उसके बाद आपको डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा, आपको यहाँ पर टिक कर देना है। यहाँ पर टिक करते ही दोस्तों आपका मोबाइल कंप्यूटर की भांति चलने लगेगा और आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको वृद्धावस्था pension, दिव्यांग और निराश्रित यानी कि विधवा महिला pension आपको यहाँ पर दिखाई देगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आप आसानी से pension को चेकआउट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर सिंपल दोस्तों हम आपको सर्च दिखाते हैं वृद्धावस्था pension. तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है योजना के विषय पर। उसके बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे ही जो दोस्तों लिस्ट दी गई है 2022-23, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको देखना है अपने जनपद का नाम। हालांकि दोस्तों अभी यहाँ पर जो लिस्ट है वह प्रॉपर तरीके से यहाँ पर पैसे नहीं ट्रांसफ़र किए गए हैं, यानी कि यहाँ पर अभी जो क्वार्टर सेकंड है दोस्तों इसमें आपकी pension आनी है। हालांकि pension आ चुकी है लेकिन यहाँ पर अभी शो नहीं हुई है, यहाँ पर ऐड जो pension है वह नहीं की गई है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं फर्स्ट क्वार्टर में सभी लाभार्थियों की pension ट्रांसफ़र की गई है और यहाँ पर ऐड भी की गई है। तो जी इसी प्रकार से दोस्तों आपके यहाँ पर जो सेकंड क्वार्टर है इसके नीचे भी दोस्तों आपको आपकी pension देखने को प्राप्त हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको आपकी pension देखने को प्राप्त हो जाएगी। तो जितना भी अमाउंट आपका आएगा तो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी pension को देख सकते हैं। चलिए हम आपको आगे बता देते हैं कि आपको आगे किस प्रकार से देखना है। तो हम यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वार्टर की pension को दिखा देते हैं। तो आपको सिंपली अपना यहाँ पर जनपद सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जनपद है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने फिर से नेक्स्ट पेज ओपन होगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और दोस्तों आपको यहाँ पर अपना विकास खंड सेलेक्ट कर लेना है। विकास खंड सेलेक्ट करते ही आपके सामने फिर से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अब उसके उपरांत दोस्तों आपको यहाँ पर अपना जो ग्राम पंचायत है वह ग्राम पंचायत आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ग्राम पंचायत सेलेक्ट होने के बाद दोस्तों फिर से आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट पेज ओपन होने के बाद आपको फिर से यहाँ पर क्लिक करना है अपने ग्राम पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने pension लाभार्थी हैं और कितनी pension यहाँ पर फर्स्ट में, फर्स्ट क्वार्टर में आ चुकी है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ब्लू कलर पर जो अंक दिया है उस पर क्लिक करना है। उसके उपरांत दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि जो pension है वह तीन तीन हज़ार रुपये आ चुके हैं। और इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं किसी के अकाउंट में दो हज़ार आए हैं, किसी के अकाउंट में तीन हज़ार रुपये आए हैं। आप सिंपली बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर तो यह तो था आपका पहला तरीका। अब चलते हैं दूसरे तरीके की ओर, जहाँ पर दोस्तों आप आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं फिर से गूगल क्रोम ब्राउजर पर। तो दोस्तों फिर से हम आ चुके हैं गूगल क्रोम ब्राउजर पर और आपको यहाँ पर लिख देना है पी एफ एम एस, यह आपको लिखकर सर्च कर देना है। आपको दोस्तों फर्स्ट नंबर पे ही वेबसाइट दिखाई देगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के उपरांत दोस्तों फिर से आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। हालांकि यहाँ पर अभी जो सर्वर है दोस्तों वह डाउन चल रहे हैं, अभी यहाँ पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है वह ओपन नहीं हो पा रही है।
पुनः प्रयास करते हैं तो फिर से आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों अब यहाँ पर देख सकते हैं, अभी यहाँ पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है वह यहाँ पर दोस्तों ओपन नहीं हो पा रही है। तो हम आपको बता दें दोस्तों जब भी आप देखेंगे और ये वेबसाइट ओपन हो जाती है तो आपको अपना अकाउंट नंबर आपके पास अपना पास रखना है, ठीक है। आपका बैंक अकाउंट जिसमें आपकी pension आती है और शायद दोस्तों उस pension में जो भी आपका नंबर लगा होगा वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, क्योंकि वन टाइम पासवर्ड आएगा और वन टाइम पासवर्ड आपको डालना होगा। उसके बाद दोस्तों आपकी pension आपको दिख पाएगी कि आपके अकाउंट में कितनी pension आई है। दोस्तों यहाँ से आप किसी भी योजना का पैसा देख सकते हैं, चाहे वह कोई सी भी योजना हो, श्रम कार्ड का हो या फिर दोस्तों pension का हो या किसान का हो, किसी भी तरह का गवर्नमेंट की तरफ से पैसा भेजा जाता है वह आप यहाँ से आसानी से देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप हमारे पहली बार आए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।